नवरात्रि खत्म होने के साथ ही प्याज ने लोगों के आंसू निकालने की तैयारी कर ली है। जी हां, टमाटर ने पहले से ही आम आदमी की जेब को खूब खाली किया, इसके बाद अब प्याज भी लोगों को खूब रुलाने वाला है। बीते एक हफ्ते से प्याज के दामों में ऐसा उछाल आया है कि लोग अभी से परेशान होने लगे हैं, क्योंकि प्याज की नई फसल दिसंबर तक आई और तब तक प्याज लोगों को खूब रुलाने वाला है। राजधानी दिल्ली के रिटेल मार्केट में प्याज पचास से साठ रुपए प्रति किलो में मिल रहा है, जबकि एक हफ्ते पहले ये तीस से चालीस रुपए प्रति किलो में मिल रहा था। एक हफ्ते में पचास फीसदी तक प्याज महंगा हो चुका है और दामों में बढ़ोतरी का सिलसिला लगातार कई दिनों तक जारी रहने के आसार हैं। खाद्य पदार्थ से लेकर अधिकांश चीज़ें बाजार में पहले से ही महंगी हैं, ऊपर से सब्जी के भाव लोगों को बेचैन कर रहे हैं। यूपी में इस वक्त हर दिन मंडियों में सब्जी की कीमतों में उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। सूबे में अधिकांश सीजनल सब्जियां महंगी हैं, जिसके चलते लोगों का आर्थिक बजट खराब हो गया है। दिवाली सिर पर है, लेकिन लोगों को महंगाई से राहत नहीं मिल रही है। वहीं मंडी में सब्जी विक्रेताओं का कहना है कि बारिश लेट होने की वजह से दाम बढ़ रहे हैं, जल्द ही इससे राहत मिलेगी।
प्याज भाव है चालीस रुपए से पचास रुपए किलो का बाजार है।
अच्छा, जो मार्केट में आम मार्केट में नॉर्मल मार्केट में कितने बिक रही है?
अब ये जैसे पहले का जिसके पास वो पचास से साठ बेच रहा है, बाकी और पहले का होगा तो चालीस से पचास रुपए मार्केटों में यही बाजार है। पचास साठ रुपए खुदरा में बिक रहे हैं और चालीस पचास मंडियों में बिक रहे हैं।
क्या कारण है जो प्याज इतनी महंगी हो गई?
प्याज में थोड़ा सा दाग ज्यादा हो गया, अब के बाद दाग भी हो गया और फसल लेट है। नई फसल बरसात के कारण से नई फसल कम है, नई फसल लेट हो गई, इसके लेके हो रहा है।
नॉर्मल स्थिति कब तक आ जाएगी, कब तक ऐसी स्थिति?
ये बस नवंबर पांच नवंबर के बाद सब नई फसल आ जाएगी, उसके बाद बाजार फिर सीमित हो जाएगा, वैसे ही तीस चालीस के बाजार रह जाएंगे। ये पांच नवंबर के बाद जो लोकल प्याज है अपने राजस्थान की वो सारी आ जाएगी, फिर गुजरात की गोंडल आ जाएगी और बेंगलोर की चली रहा है। इसके वजह से सब पांच नवंबर से सारी प्याज नहीं आ जाएगी, फिर बाजार वही सीमित हो जाएगी। बस बस कुछ दिन के बाद है। और नवरात्रि के लेके कोई माल नहीं मंगाया और पीछे किसान डर के मारे उल्टा सीधा रेट भेज दिए। मतलब इस, हाँ, इसके वजह से ऐसा कोई तेजी नहीं है, कोई ऐसी तेजी नहीं है, बस ये दो चार पांच दिन की बात है, सब फिर बाजार सीमित हो जाएगी।
दो हज़ार तेईस में उत्तर भारत के प्रमुख राज्यों में विधानसभा चुनाव हैं। ये वो राज्य हैं जहां प्याज की खपत ज़्यादा होती है। प्याज की कीमतों में तेज़ उछाल से सत्ताधारी दल का चुनावी नुकसान भी हो सकता है। विपक्षी दल कांग्रेस ने भी अभी से प्याज की कीमतों में उछाल के बाद अपने सोशल मीडिया हैंडल के जरिए सरकार पर निशाना साधना शुरू कर दिया। बता दें कि इस साल मानसून सीजन में आसमान बारिश के चलते जून से अगस्त महीने के दौरान टमाटर की कीमतें आसमान पर जा पहुंची थी। रिटेल मार्केट से दो सौ पचास से तीन सौ रुपये प्रति किलो में टमाटर मिल रहा था, जिससे लोगों के किचन से टमाटर नदारद हो गया था और प्याज के बढ़ते दाम अब लोगों को डरा रहे हैं।